कुरोना संक्रमट पर प्रभावी लगाम लगाने के उद्देश से सासन के निरदेश पर रविवार को सापताहिक बंदी का जिलादिकारी केविजिंद पांडियन ने महानगर में भ्रमन सील रहकर तैयारियों का जैजा लिया जिसके सम्मत में जिलादिकारी केविजिन पांडियन ने बताया कि सापताहिक बंदी करके जिले में युद्ध अस्तर पर सफाईवा सिनिटाइजेशन का अभियान चलाया गया डियम ने बताया कि जहां पर कंटेनमेंट जोन है तथा भीड़ भावाले मारकेट या करोना मरीज मिलने की संभावना है उस जगह को सिनिटाइजेशन किया जा रहा है डियम ने बताया कि या अभियान 24 घंटे चलेगा इसके लिए नगर निगम की 19 गाड़ियों को लगा दिया गया है तथा फायर ब्रिगेट की 12 गाड़ियों को भी सिनिटाइजेशन के लिए लगाया गया उन्होंने बताया कि सिनिटाइजेशन के लिए कुछ प्राइबिट गाड़ियों को भी हायर किया गया है जिसे कि हर वार्ड में एक गाड़ी हो और सही तरीके से महानगर के सभी वार्डों को सिनिटाइज किया जा सके जिलादिकारी ने बताया कि इसके लिए लोगों को जागरूप भी किया जा रहा है कि संक्रमर को फैल्ले से रोकने के लिए सभी लोग प्रशासन का साथ देना होगा उन्होंने बताया कि सापताहिक बंदी का सभी नागरिक पालन कर रहे हैं तथा बहुत और शक्ता पर ही घर से बाहर निकल रहे हैं इस सम्मंद में गुरकपूर न्यूस से बात करते वे जिलादिकारी केविजिन पांडियन ने कहा कंटे का बंदी चलना है उस पे सभी मिशनेरी आक्टिव है कासवर पे जो सफाई का अभियान चलना है हर गल्ली में हम लोग एक तरफ से हाइपरक्लोरेट सोल्यूशन से फिनाईल से इसी से दुलवा रहे हैं कासवर पे कंटेनमंट जोने कहां कहां जो कोविड का पेशन जादा है कहां कहां महरीज मिलने के संभवना जादा है कहां कहां बजार इलाका है कहां कहां बसकेशन है रैलेवेसे इलाका कहां जनता लोग जादा आते हैं वहां उसी इलागा का स्पेशल अभियान चलता है, यह हमारा चूवीज गंटे चलता रहेगा, वैसे कल रात में ही शुरू हो गया है, उसको जो नगन निगम का उननीस गाडियां और लगा दिया हम लोग, उस पर हाइपकलोर रिसोलूशन लगा करके, फायर ब्रिगेड का ब बहार ना निकाले, मैं मीडिया साथियों से यही अपिल करने चाहता हूँ, हम जल्दी यही तो यह बीमारी को उपर खाबू पाने के लिए की तरीका है, सब लोग कंदे से कंदे मिला करके, हम लोग यह इसी बीमारी से लड़ेंगे तब हो पाएगा, देकि जनता से कासा कंट्रोल में कर लेंगे, उमीद है, और बस तीन मूल मंतर हमेशे याद रखें, बिना मास के गर से बाहर नहीं निकलना है, दोगज का दूर यह और हाथ का सफाई, बार बार करते रहें हमेशे याद रखें